हेलो बच्चों, नमस्कार, मैं हूं नारायण पटेल आपके अपने चैनल पर। आज हम बात करेंगे जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए क्लास सिक्स के लिए, जिसमें गणित सबसे टफ आती, जिसमें 99.99% जो बच्चा फेल हो रहे हैं वो सभी मैथ में फेल हो रहे हैं। तो इसलिए हम यहाँ पर आपको 30 से 40 मॉडल पेपर केवल मैथ के कराएंगे, जिससे आप हमारे साथ यदि रहते हैं तो आपकी सारी मैथ यहाँ से तैयार हो जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए, सबसे पहला अगर आपके पास प्रश्न है वो है, एक कॉलोनी में 112 ब्लॉक हैं जिन पर 1 से 112 तक नंबर लिखे हैं। एक स्कूल वैन हर छठे ब्लॉक पर ठहरती है, जबकि स्कूल बस दसवें ब्लॉक पर ठहरती है। यदि ये दोनों वाहन कॉलोनी के प्रवेश द्वार से एक ही साथ चलें तो कौन-कौन से ब्लॉक नंबर पर एक दूसरे को एक साथ रुकेंगे। अब देखिए, एक आपकी वैन जा रही है, दूसरा ये बस जा रही है। ये छः, फिर बारह, फिर अठारह, चौबीस और तीस पे रुक रही होगी ऐसे। दूसरी दस पे रुकेगी, बीस पे, तीस पे, चालीस पे। तो आपने देखा तीस पर वो शुरुआत से मिल नहीं, इसका मतलब तीसवें ब्लॉक पर दोनों एक साथ मिलेंगे। तो या तो आंसर ये दोनों तो हो नहीं सकते, ये होंगे। अब तीस के बाद कहाँ मिलेगी फिर वो एक सौ मतलब तीस का दूना कितना है साठ, साठ के बाद कितना है नब्बे, इसका मतलब और नब्बे के बाद ये एक सौ बीस होगा। चूँकि यहाँ पर एक सौ बारह ही है तो इसका मतलब ये जो बिल्डिंग है वो तीस और साठ और नब्बे पर मिलेंगी। लगाने का इसके ट्रिक क्या है कि अगर आप छठा ब्लॉक और दसवें ब्लॉक पे मिलते हैं तो वो एक साथ कब मिलेंगे, इसके लिए आपने देखा होगा बत्ती वाला अगर उदाहरण आपको ले लाइट वाला, तो एलसीएम निकाला करते हैं, यहाँ से एलसीएम हम निकाल लेंगे। तो दो तीन छः, दो पंजे दस, अब कट ही नहीं रहा तो इसका हम लघुत्तम समापवर्त निकाल लेंगे बच्चों। दो इंटू तीन इंटू पाँच, दो तीन छः पंजे तीस, यानी पहली बार वो तीस पर मिलेंगे, अगला इसका गुणक होगा साठ पे मिलेगा, फिर नब्बे पर, फिर एक सौ बीस पर। एक सौ बीस इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर नंबर ही एक सौ बारह तक है, तो तीस साठ नब्बे यहाँ से आंसर आपका हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, दो आपकी संख्याएं यहाँ पर दी गई हैं, तो दोनों संख्या देखिए यहाँ पर ये पाँच करोड़ सड़सठ लाख अट्ठानवे हज़ार तीन सौ पैंतालीस और पाँच करोड़ सड़सठ लाख एट्टी नाइन हज़ार चार सौ पैंतीस के लिए कौन सा सत्य है। तो देखिए ये वाली संख्या आपकी, ये देखिए दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, और ये देखिए अट्ठानवे हज़ार है और ये उन्नासी नवासी हज़ार है। तो ये देखिए ये वाली संख्या हमारी क्या है, बड़ी है, तो इसका मतलब यहाँ से बयालीस का ऑप्शन ए वाला आपका सही हो जाएगा, बाकी करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए अगला प्रश्न है एक सौ बारह एक सौ चालीस और एक सौ छियानवे का बड़े से बड़ा भाज्य कौन सा है। तो बड़े से बड़ा भाज्य निकालने के लिए इसका हमें महत्तम समापवर्त निकालना पड़ेगा। महत्तम समापवर्त हम भाग विधि से निकाल लेंगे। तो देखिए सबसे पहले 112 है, तो 112 से उससे बड़ा कौन है हमारा 140, इसको भाग कर लेंगे। देखिए एक बार जा रहा है तो ये 112 घटा लेंगे, देखिए बच्चों 8 और ये बचेगा 2 28। फिर हम 112 को डिवाइड कर देंगे, देखिए चार बार जा रहा तो आ जाएगा 112। इसके बाद जीरो आ गया, इसका यह मतलब हुआ जो हमारा ये 28 है ये 112 और 140 का सबसे बड़ा है। अब देख लेते हैं एक सौ छियानवे के लिए क्या ये सत्य है। तो एक सौ छियानवे का अगर हम ले जाएंगे यहाँ से तो ये आपका चला जाएगा, देखिए कितनी बार यहाँ से चला जाएगा, सात बार, तो आ जाएगा एक सौ छियानवे। इसका यह मतलब हुआ कि 112 और 140 और एक सौ छियानवे का जो सबसे बड़ा भाजक है वो है 28। इसका मतलब सबसे बड़ा भाजक हो जाएगा 28, यानी ऑप्शन सी वाला सही है। अगला प्रश्न है सैंतीस तथा तिहत्तर के गुणनफल में क्या घटाया जाए कि परिणाम दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ आ जाए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सैंतीस और आपका तिहत्तर की गुणा कर लेंगे। तो गुणा करेंगे, देखिए सात तीन इक्कीस, तीन तीन नौ दो ग्यारह, तीन से करें फिर सात से करेंगे तो ये हमारा था सात है ना, सात सती उनचास और सात तीन इक्कीस चार पच्चीस, तो ये हमारा आ जाएगा एक जीरो सेवन टू, यानी सत्ताईस सौ बच्चों एक आया। क्या घटाया जाए इतना हो जाए, तो इसका मतलब दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ लाना, तो घटा के हम देख लेते हैं। इसका मतलब आ गया दो सौ एक, यानी तिहत्तर सैंतीस और तिहत्तर के गुणनफल में से अगर दो सौ एक घटा दिया जाए तो वो परिणाम बचेगा दो सौ, दो हज़ार पाँच सौ। तो इसका मतलब यहाँ से दो सौ एक आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है, ये तीन सौ, तीन हज़ार पैंतालीस है, यहाँ पर पाँच छूट गया है। इसका मतलब ये हमारा पूछ रहा था पंद्रह से भाग करना था इसको, तीन हज़ार पैंतालीस दशमलव सात पाँच। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से इसको कर लीजिएगा, यहाँ पाँच है फिर उसके बाद ये पॉइंट लगा है। अब आप इसको देखिए भाग करेंगे तो पंद्रह दूनी तीस आपका यहाँ से आ जाएगा, और जैसे ही हम इसको काटेंगे तो देखिए जीरो जीरो आ गया, चार उतारेंगे भाग नहीं जाएगा तो जीरो बढ़ाएंगे, उसके बाद हम पाँच उतारेंगे तो ये भाग पंद्रह तिया पैंतालीस चली जाएगी। उसके बाद हम सात देखिए नीचे लाएंगे, ये डेसिमल की संख्या तो हम डेसिमल लगा लेंगे, संभवतः ये भाग नहीं जा रही तो न जाने का हम जीरो लगे, लगाएंगे, फिर हम उतारेंगे पाँच, सत्रह पना पचहत्तर, तो आ जाएगा दो सौ तीन दशमलव जीरो पाँच। तो यहाँ पर देखिए जो भी ऑप्शन ये आ रहा हो उसको आप यहाँ से लगा लेंगे। मुझे लगता है ऑप्शन बी वाला यहाँ से आ जाएगा, बी नहीं सॉरी डी वाला देखिए ऑप्शन। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारे पास है, कि अगर हम एक सौ अट्ठावन दशमलव तीन सात इंटू चार दशमलव तीन बराबर गुणा करेंगे तो ये आती है, तो इसका क्या होगा? ये तो बहुत आसान प्रश्न है। तो इसमें देखिए हमारे पास पहले हम लिखेंगे ये एक हज़ार पाँच सौ तिरासी दशमलव सात, इसको भाग करेंगे दस से और इंटू पॉइंट फोर थ्री। तो देखिए दस से भाग करते तो डेसिमल एक हमारा और यहाँ पर यहाँ पर लग जाएगा, ठीक है, three seven into into point four three. जब इसकी गुणा करेंगे तो वही गुणा आ जाएगी जो ये लिखी है, क्या six eight zero nine nine nine. अब डेसिमल की बात करें तो दो यहाँ और दो यानी चार के बाद लगेगा, तो चार संख्या ये है तो आ जाएगा अड़सठ दशमलव जीरो नौ नौ नौ, जो कि ऑप्शन बी में आ रहा है। आप इसे बहुत आसानी से कर सकते हैं। अगला आपके सामने प्रश्न है, एक कुर्सी पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेची जा रही है, बेची हानि पर बारह सौ इकतालीस रुपये की बेची जाती है, कुर्सी का क्रय मूल्य क्या है? अब आप ऐसे समझ सकते हैं, अगर कुर्सी हमारी सौ, अगर हम देखिए बहुत इसको आसानी से कर लेंगे, अगर इसका कास्ट प्राइस सौ रुपये हो, सौ रुपये के लें और बेच दें इसको हम कितने का, पंद्रह प्रतिशत हानि पर, तो इसका मतलब होगा सौ में पंद्रह चला जाएगा तो यह आ जाएगा पचासी रुपये की, यानी हर सौ वाली चीज़ हम पिचासी रुपये की बेच रहे हैं, तो उसका क्रय मूल्य, तो ये ऐसे समझ सकते हो, देखिए बहुत आसानी से, पचासी रुपये बिक्री बिक्री करने से क्रय मूल्य कितना था, सौ रुपये। अगर एक की बिक्री करते तो यह आ जाता सौ बटे पिचासी। इसलिए हमारे पास जो हमने बेची है वो बारह सौ इकतालीस की, तो एक्चुअल उसकी कीमत क्या रही होगी। अब आप यहाँ से इसको जो चौदह सौ बारह सौ इकतालीस था तो बारह सौ इकतालीस, थोड़ा इसको मैं फिर से लिख देता हूँ, यानी हर पचासी वाली चीज़ सौ रुपये की क्रय की गई तो एक में करेंगे तो यह आ जाएगा सौ बटे पचासी, इसलिए कितना था बारह सौ इकतालीस वाली के लिए। अब आप इसको काट सकते हैं, पाँच से काटेंगे, पाँच इक्कम पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच इक्कम पाँच दूनी दस। अब सत्रह से इसको काट लेंगे, सत्रह सत्रह सत्रहियम, ठीक है, इंटू थ्री, ठीक। अब दोनों के अगर गुणा कर दोगे तो आ जाएगा चौदह सौ साठ, इसका मतलब उसका क्रय मूल्य चौदह सौ साठ रुपये रहा होगा। तो यहाँ से हम चौदह सौ साठ टिक बहुत आसानी से कर लेंगे। ये देखिए अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति ने बैंक से तीन हज़ार रुपये तीन वर्ष के लिए आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज से कुछ राशि उधार ली, उसने कुल बारह सौ रुपये ब्याज दिया, तो व्यक्ति द्वारा उधार ली गई राशि क्या होगी। इसका मतलब ये हुआ कि ये आपसे पूछ रहा है सीधे सीधे उधार ली गई राशि। तो उधार ली गई राशि कैसे निकालेंगे, यानी यहाँ पर हमें मूलधन पूछ रहा है। तो यहाँ से अगर हम मूलधन की बात करें तो मूलधन कैसे निकलता है, मूलधन बराबर होता है सौ इंटू साधारण ब्याज बटे आपका दर और इंटू समय। ठीक है बच्चों, अब आप यहाँ पर रख के आप कर लीजिएगा सौ और साधारण जो ब्याज है वो आ गया आपका बारह सौ रुपये है, दर आपकी आठ परसेंट है, समय आपका तीन साल है। अब आप यहाँ से बहुत आसानी से काट लेंगे, तीन एक कम तीन, तीन छक्कू बारह, यानी ये चार सौ आ गया। अब आप यहाँ से इसको काट लीजिए, आठ एक कम आठ पंजे चालीस, ठीक है, इससे गुणा कर दोगे तो ये आ जाएगा पाँच हज़ार। अगला जब हम पेज खोलेंगे तो देखेंगे उसमें पाँच हज़ार ही आंसर आएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। जैसा कि मैंने बताया था कि पाँच हज़ार उत्तर आएगा, वो आपको यहाँ दिखाई पड़ रहा होगा। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करूँ तो दिया गया है कि क्रम तीन, पाँच, आठ, बारह, सत्रह और तेईस में अगला पद क्या होगा। तो देखिए तीन और पाँच में देखिए दो का अंतर आ रहा है, फिर पाँच तीन आठ तीन का, फिर है चार का, फिर पाँच का, फिर छः का है, तो अगले में सात का अंतर आएगा। ठीक है, तो तेईस और सात यानी एक एक बढ़ रहा है तो आ जाएगा तीस। तो अगली संख्या कितनी होगी बच्चों, तीस। तो देखिए तीस ऑप्शन सी में आपको मिल रहा है। अगला प्रश्न बहुत अच्छा है, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है। एक से निन्यानवे के बीच सभी अभाज्य संख्याओं के गुणनफल में इकाई का अंक क्या आएगा। तो पहले हम अभाज्य की बात कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहली अभाज्य संख्या होगी दो, फिर तीन, फिर पाँच, फिर सात, फिर आपकी ग्यारह। अब मैं यहीं पर आपको लेकर चल रहा हूँ, तीन दूनी छः, छः पंजे तीस, कितना आ गया जीरो। और किसी भी संख्याओं में अगर गुणा करते हैं और जीरो आ जाता है तो अब आप देखिए तीस को अगर हम सात से भी गुणा करेंगे तो सात तिया इक्कीस आएगा, तब भी जीरो आएगा। अगर मैं ग्यारह से करूं तो ग्यारह जीरो जीरो, ग्यारह एक कम ग्यारह और ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस। मतलब अगर कभी भी गुणा करने पर यदि गुणा में जीरो आता है तो हम किसी भी संख्या को गुणा करें तो उसके इकाई का अंक सदैव जीरो ही आएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संख्या गणक द्वारा दर्शाई गई। तो देखिए ये हमारा संख्या गणक यानी अबैकस है, यहाँ पर हजार है, ये है, ये देखिए सौ है, ये दहाई है और ये इकाई है। तो अगर मैं इकाई और दहाई को देखूं तो देखिए यहाँ पर ये तीन है, यहाँ पर एक है, इसमें ये चार है, ये दो है। तो तीन हज़ार एक सौ बयालीस, तो तीन हज़ार एक सौ बयालीस, तीन हज़ार एक सौ बयालीस, देखिए इसमें दो में सी और बी में मिल रहा है। उसके बाद देखिए टेंथ, टेंथ का मतलब होता है उसका दसवां भाग, तो हम यहाँ पर पॉइंट लगा लेंगे। देखिए पॉइंट लगा हुआ है, इसमें कोई भी नहीं तो जीरो लगा लेंगे। और हंड्रेड प्लेस पर कितने देखिए सात इसमें ये देखिए बने हुए हैं और अगले वाले में तीन है, तो इसको पढ़ेंगे तीन हज़ार एक सौ बयालीस दशमलव जीरो सेवन थ्री। तो यहाँ से अगर हम ऑप्शन देखें तो ऑप्शन हमारा बी वाला बिल्कुल सही है। मतलब इसमें आपको कुछ करना नहीं है, केवल संख्याओं को लिख करके देखेंगे कौन सा इसमें प्रदर्शित हो रहा है। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करूं, ए बी सी डी एक आयत है जिसकी भुजा ये तीस और बीस सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर एक समान चौड़ाई के एक साथ आयत की बाहरी ओर स्थित है, तो आयत पी क्यू आर का परिमाप बताइए। यानी दो दो मीटर ये इधर चौड़ाई है, तो दो मीटर इधर दो मीटर इधर। तो देखिए बच्चों बहुत सरल, तीस ये है, दो तीस दो बत्तीस और दो चौंतीस, यानी ये चौंतीस हो गई। इधर की बात करें तो बीस ये है और दो बीस तो ये दो इधर बढ़ा दो इधर, तो ये बीस के साथ में आपका दो और दो और बीस, तो ये हो गया चौबीस। इसका मतलब जो पी क्यू आर है ये हमारा चौंतीस और ये हो जाएगा चौबीस। इसका पूछ रहा है बच्चों परिमाप। परिमाप क्या होता है आप लोग जानते हो, दो लंबाई प्लस चौड़ाई, तो दो लंबाई हो गई चौंतीस, चौड़ाई हो गई चौबीस। अब आप दो इंटू इन दोनों को जोड़ लेंगे आ जाएगा देखिए बच्चों अट्ठावन, और दोनों गुणा कर दोगे आ जाएगा एक सौ सोलह। क्या था सेंटीमीटर, तो ये सेंटीमीटर आपका आ जाएगा। देखते हैं एक सौ सोलह, ये देखिए बहुत आसानी से आप इसको टिक कर सकते थे, आपको कुछ करने की बहुत ज़रूरत नहीं थी। अगर मैं अगले प्रश्न की बात करूं, अगला प्रश्न भी बहुत आसान है। सोनू टाइम से है, सोनू घर से बाजार जाने में 25 मिनट लगाता है और बाजार में खरीदारी करके दो घंटे 30 मिनट लगाता है, फिर वापस लौटता है। तो इसका मतलब यहाँ पर फिर वापस लौटेगा तो इसे 25 मिनट फिर लगेगा। यदि वह घर ग्यारह बजकर तीस मिनट प्रातः बाजार की ओर चला तो चला हो तो घर कब वापस लौटेगा? तो इसका मतलब वो ग्यारह तीस पे निकला तो आखिर कितना टाइम उसने खर्च किया। तो देखिए यहाँ पर आप लिख लीजिए घंटा, इधर लिख लीजिए मिनट। तो 25 मिनट तो इसने पहले चला है, फिर दो घंटे तीस मिनट और चला है और 25 मिनट देखो लौटने में चला है। तो इन दोनों को अगर हम जोड़ लें तो पाँच पाँच दस, तो तीन दो पाँच, दो सात और एक आठ, दो घंटे अस्सी मिनट। और अस्सी मिनट को अगर हम घंटे में तब्दील करेंगे, बदलेंगे तो साठ एक कम साठ, यानी बीस मिनट बचा है, बीस मिनट एक घंटा ये, तो तीन घंटे बीस मिनट वो टोटल टाइम लगेगा। इसका ये मतलब हुआ कि तीन घंटे बीस मिनट इसको आने जाने में लगा और एक घर से निकला था ग्यारह बजकर तीस मिनट पर। अब इसमें हम जोड़ देंगे तीन घंटे बीस मिनट तो ये पचास हो गया। इसका मतलब चौदह बजकर पैंतालीस मिनट। तो जब ये चौदह बजकर के पैंतालीस मिनट आया, तो यहाँ से चौदह बजकर जो पैंतालीस मिनट है, अब हम इसमें से बारह अगर हम घटा देंगे तो हमें रियल टाइम उधर का पता चल जाएगा। तो यानी ये दो बजकर पचास मिनट को वापस आएगा। तो यहाँ पर दो बजकर पचास मिनट ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, एक बस 40 मिनट में 36 किलोमीटर दूरी तय करती है, यदि उसकी गति एक समान रहती है तो दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? एक एक नियम से लगाएंगे, बहुत सरल सवाल है। चूँकि अगर हम 40 मिनट में देखें तो ये 36 किलोमीटर जाती है, अगर एक ही मिनट में देखें तो ये छत्तीस बटे चालीस किलोमीटर जाएगी। चूँकि ये दो घंटे दिया है तो एक घंटे में होता है बच्चों साठ मिनट, तो दो घंटे में आपके हो जाएंगे 120 मिनट। तो चूँकि एक मिनट में जाती है छत्तीस बटे चालीस, इसलिए अगर ये पूछा जाए कि 120 मिनट यानी दो घंटे में कितनी जाएगी, तो इसको हम 120 से कर देंगे गुणा, चूँकि एक घंटे का पता था। चार इक्कम जीरो, चार इक्कम चार तिहाई बारह और छत्तीस तिहाई होता है बच्चों एक सौ आठ। इसका मतलब ये एक सौ आठ किलोमीटर दूरी दो घंटे में तय करेगी। अगला प्रश्न है, रवि ने कविता से पंद्रह अंक कम प्राप्त किए, अब्दुल ने कविता से दस अंक अधिक प्राप्त किए, तो बताइए रवि ने कितने अंक प्राप्त किए जबकि तीनों के अंक सौ हैं। तो आप ये देखना पड़ता है बच्चों की सबसे पहले किसके अंक किसके रिस्पेक्ट में दिए गए। कहने का मतलब ये है कि किसके अंक किसके साथ संबंधित हैं। तो चूंकि कविता के बारे में बताया जा रहा है कि कविता के जो अंक मिले वो रवि से संबंधित हैं और जो अब्दुल के हैं वो भी कविता से, तो हम मान लेते हैं जो कविता है वो अंक पा रही है एक्स। ठीक है बच्चों, एक्स हो गए कविता के, तो रवि जो है वो पंद्रह अंक कविता से कम प्राप्त करता है, तो हो जाएगा एक्स माइनस पंद्रह। और जो आपका अब्दुल है वो दस अंक अधिक प्राप्त करता है कविता से, तो हम एक्स प्लस दस हो गए। और इन तीनों का जो जोड़ है, अलग-अलग जो नंबर पाए, ये नंबर है आपके सौ। जब हम तीनों को जोड़ते हैं तो एक्स एक्स तीन एक्स हो जाता है। और जब हम इधर आपको ये देख रहे हैं यहाँ से दस पंद्रह में से निकल जाएगा तो माइनस के पाँच बराबर आ जाएगा बच्चों सौ, तो तीन एक्स बराबर हो जाएगा सौ प्लस पाँच बराबर एक सौ पाँच, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी एक सौ पाँच बटे पाँच, पाँच से काट देंगे पाँच दूनी दस, पाँच एक कम एक सौ पाँच था बटे तीन था सॉरी, तो तीन पचे पंद्रह, तीन तिहाई सॉरी नौ, तीन पचे पंद्रह, यानी कविता जो है वो पैंतीस अंक पाएगी। तो यानी कविता जो हमारी x बराबर पैंतीस अंक अभी हमने निकाला था, तो रवि के पूछ रहा है, तो रवि के जो अंक थे वो थे आपके एक्स माइनस पंद्रह, यानी पैंतीस माइनस पंद्रह, तो ये हो जाएगा पैंतीस माइनस सॉरी पंद्रह जब घट जाएगा तो ये आ जाएगा हमारा बीस अंक। इसका मतलब जो रवि है उसने बीस अंक प्राप्त किए हैं। चलिए अगले प्रश्न पर विचार करते हैं और देखते हैं। एक अच्छा प्रश्न सोचने के लिए आपको मजबूर करेगा, बहुत अच्छा प्रश्न है। निम्न दंड ग्राफ पांच विद्यालय ए बी सी डी और ई में परीक्षा में अनुत्तीर्ण प्रतिशत दर्शाता है, सबसे अच्छा परीक्षा फल किस विद्यालय का रहा। अब बच्चों एक चीज़ आप लोग समझिए कि जिस विद्यालय में सबसे कम बच्चे फेल होंगे उसका रिजल्ट उतना ही अच्छा होगा। अब आप अगर बी सी की बात करें जिसमें आठ प्रतिशत बच्चे फेल हुए, ये सबसे बेकार है, तो आप यहाँ से बहुत अच्छी एनालिसिस कर सकते हैं। तो देखिए सबसे कम किसमें बच्चे फेल हुए हैं, तो सबसे कम की अगर हम बात करें तो देखिए ए वाले का ये दिया है, बी वाले का ये दिया, बहुत ज़्यादा इसमें फेल है, सी का बहुत ज़्यादा, डी का बहुत ज़्यादा, ई का सबसे कम देखिए ई यानी एक प्रतिशत यहाँ बच्चे फेल हुए हैं। इसका ये मतलब हुआ कि ए विद्यालय में उत्तीर्ण का प्रतिशत सबसे ज़्यादा होगा, तो ई ऑप्शन किसमें है, डी, यानी डी स्कूल सबसे अच्छा है जिसमें अनुत्तीर्ण का प्रतिशत सबसे कम है, इसलिए वहाँ पर उत्तीर्ण का प्रतिशत सबसे अधिक होगा, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न है बच्चों, यदि आम अस्सी रुपए के बारह के भाव से खरीदकर सौ दस के भाव से बेचे जाए तो सौदे का लाभ क्या होगा। अब देखिए क्रय मूल्य हमारा है अस्सी रुपये, अब हमें बात करनी है विक्रय मूल्य की। तो देखिए दस हम बेचते हैं सौ रुपये के, तो एक हो जाएगा बटे सौ। चूँकि हमने बारह की बात करी तो हमें बारह के लिए निकाल लेना, बेचे तो कितने के बिकेंगे, जीरो, एक सौ बीस रुपये। यानी हमारी चीज़ है अस्सी रुपये की, बिक रही है एक सौ बीस रुपये की, तो इससे हम निकाल लेंगे लाभ। लाभ हो गया चालीस रुपये, ठीक है, चालीस रुपये का इसमें लाभ हो रहा है। तो कितने प्रतिशत का हुआ, तो प्रतिशत लाभ का बच्चों फार्मूला होता है लाभ इंटू हंड्रेड बटे क्रय मूल्य होता है कि नहीं। अगर ये होता है तो आप यहाँ पर लगा देंगे लाभ है चालीस इंटू सौ और क्रय मूल्य है आपका अस्सी, अस्सी एक कम अस्सी दूना दो एक कम दो पंजे दस, यानी उसे सीधे सीधे पचास परसेंट का लाभ होगा। आप ऐसे भी देख सकते थे, अस्सी रुपये क्रय मूल्य था, विक्रय मूल्य आपका दस हैं, सौ रुपये कहते एक हो गया दस रुपये का, बारह हो जाएंगे एक सौ बीस रुपये के, इसका मतलब कितना लाभ हुआ चालीस रुपये। तो देखिए फिफ्टी परसेंट का लाभ दिख रहा, तो वही पूछ रहा था कितने परसेंट का लाभ होगा, और आप इसे बहुत आसानी से जो है यहाँ पर निकाल सकते थे। अगला प्रश्न थोड़ा सा अलग है, थोड़ा अच्छा प्रश्न, जरूर इसको देखिए। किसी घर में पानी का कनेक्शन देने के लिए पचपन मीटर पाइप चाहिए, मतलब पचपन मीटर उसको पाइप लगाना है। घर के मालिक के पास तीन टुकड़े जिनकी लंबाइयाँ बीस मीटर, सोलह मीटर, दस मीटर है, तो उसे कितनी लंबाई का पाइप और चाहिए? ये तो बहुत आसान है, चूँकि देखिए पचपन मीटर चाहिए, उसमें इसके पास है कितना? इसके पास देखिए एक बीस मीटर का टुकड़ा है बच्चों, एक सोलह मीटर का टुकड़ा है और दस मीटर का, तो इसका मतलब पचपन मीटर चाहिए। और जब हम इन सबको जोड़ेंगे तो देखिए आ रहा है ये छियालीस, ठीक है, छियालीस। अब आप छियालीस पचपन में से छियालीस घटा यानी नौ मीटर, यानी अगर इनको इनके घर में जो टुकड़े हैं तीन वो हैं छियालीस मीटर के और पचपन मीटर चाहिए, तो इसको नौ मीटर अभी जो है तार को या जो पाइप है उसे और ख़रीदना चाहिए। तो यहाँ से ऑप्शन बी वाला हो जाएगा। मैं अगले प्रश्न की बात करता हूँ, पिक्टोग्राफ का है, बहुत अच्छा प्रश्न है और बहुत बार ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, एक दुकानदार ने तीन दिनों में बिकने वाले आमों का चित्रलेख दिखाया गया है। जैसे सोमवार को देखिए ये आठ उसने दिखाए हैं और मंगलवार को देखिए दस दिखा रहा है ये, और बुधवार को तो सबसे ज़्यादा बारह देखिए आपको दिखा रहा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, हाँ ठीक है। तो कुल मिला के और एक, एक आम की जो कि एक जो आम है पिक्टो में ग्राफ में वो बीस किलोग्राम को दर्शाता है। तो कह रहा है यदि तीनों दिन, तीन दिन कौन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, यदि तीन दिन के पश्चात उसके पास 120 किलोग्राम आम बचे हों तो उसके पास सोमवार को कुल कितने आम थे, यानी प्रारंभ में उसके पास कुल कितने आम रहे होंगे। तो आप यहाँ से कैसे निकालोगे, तो सोमवार को आपके पास है आठ पैकेट, तो आठ को आप बीस से गुणा कर दो, चूंकि एक के मूल्य है बीस, तो ये रहा होगा 160 किलोग्राम सोमवार को। रही बात मंगल की, मंगल में दस, दस देखिए आम बने हैं, उसका बीस से गुणा कर दोगे तो आ जाएगा बच्चों ये दो सौ। बात करते हैं बुधवार की, बारह देखिए आम है और बीस, एक का बीस है तो बारह दूनी चौबीस, और शेष उसके पास कितना बचा अभी एक सौ बीस किलोग्राम, तो शेष भी इसमें हम जोड़ देंगे तभी तो पता चलेगा प्रारंभ में कितना था एक सौ बीस। अब आप इसको जब जोड़ोगे जीरो छः चार दस दो बारह के दो दो तीन दो पाँच एक छः एक सात, यानी उसके पास सात सौ बीस किलोग्राम आम रहा होगा। तो सात सौ बीस यानी आपको करना क्या था, तीनों दिन का जोड़ करके जो शेष बचा था उसको उसी में ऐड कर देना था। अगला देखिए बहुत अच्छा प्रश्न और अंतिम प्रश्न है कि अंक पाँच नौ छः सात और तीन से बनी पांच अंकों की बड़ी से बड़ी कौन सी संख्या होगी जबकि किसी एक अंक को दो बार प्रयोग में लाया जा सकता। चूंकि यहाँ पर आपके पास सबसे बड़ी संख्या बनाने को कह रहा है, जब संख्या सबसे बच्चों बड़ी बनानी होती है तो हमें सबसे बड़ा अंक पहले लिखना होता है। तो चूंकि यहाँ पर सबसे बड़ा अंक हमारा नौ दिया है तो हम नौ पहला अंक लिख लेंगे। चूंकि संख्या भी बड़ी बनानी तो अगला अंक भी हमें नौ ही रखना पड़ेगा। इसके बाद नौ से जो छोटा अंक है उसे आप लिख लेंगे सात है, और सात से छोटा कौन है, छः है, और छः छः से छोटा कौन है? पाँच। देखिए प्रश्न को समझना था कि पाँच, अब आप ये सोच रहे होंगे तीन क्यों नहीं यूज किया, उसने कहा कि बड़ी संख्या बनानी लेकिन उसमें एक अंक को आप रिपीट कर सकते हैं, दो बार लिख सकते हैं, इसलिए मैंने नौ को लिखा। देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, यानी जिधर इस, यानी हम जब बाईं ओर बढ़ते हैं तो संख्या का जो संख्या बड़ी होती है उसका मूल्य उतना ज़्यादा बढ़ता जाता है। तो निन्यानवे हज़ार सात सौ पैंसठ जो संख्या है ये सबसे बड़ी बनेगी, जो कि आपके अंक यहाँ पर पाँच दिए हैं लेकिन एक को आपको रिपीट करके बनाना था, तो रिपीट में आपको ये ध्यान रखना है सबसे बड़ी संख्या को आपको शुरुआत में ही रखना है। तो ये थे कुल मिला के आपके बीस प्रश्न। निश्चित तौर पे ये प्रश्न आपको जरूर समझ आए होंगे। अगर ये प्रश्न समझ आए हैं तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।